डांस इंडिया डांस से अपनी पहचान बनाने वाली shakti mohan को कौन नहीं जानता होगा। shakti mohan एक इंडियन डांसर और कोरियोग्राफर है। दोस्तों, जितनी ये खूबसूरत है उससे कई ज़्यादा ये बेहतरीन डांसर है। तो इस वीडियो में इनकी लाइफस्टाइल और Biography के बारे में बात करने वाले हैं। आखिर shakti mohan ने कैसे स्ट्रगल करके मुकाम को हासिल किया, क्या आपको पता है? नहीं पता तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शक्ति का रियल नेम shakti mohan है और निक नेम शक्ति है। शक्ति का जन्म 12 अक्टूबर 1985 को न्यू दिल्ली में हुआ और 2021 के हिसाब से 36 साल की है। शक्ति प्रोफेशन से एक डांसर और कोरियोग्राफर है। दोस्तों, शक्ति को बचपन में एक दुर्घटना के दौरान उनके पैरों पर गंभीर चोट लग गई थी और डॉक्टर ने बोल दिया था कि वे कभी चल नहीं सकती, लेकिन फिर भी वे न केवल अपने पैरों पर खड़ी हुई बल्कि एक सफल डांसर भी बनी। shakti mohan की एजुकेशन की बात करें तो shakti mohan को पढ़ाई में बहुत दिलचस्पी थी और स्कूल की पढ़ाई शक्ति ने बिरला बालिका विद्यापीठ पिलानी राजस्थान से की, जो कि एक बोर्डिंग स्कूल है। और अपनी स्कूल की पढ़ाई कर लेने के बाद शक्ति ने अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई मिरिंडा हाउस दिल्ली से पूरी की, जिसके बाद शक्ति ने सेंट जेवियर्स कॉलेज मुंबई में एडमिशन ले लिया, जहां से उन्होंने MA in political science में डिग्री हासिल की। शक्ति को बचपन से ही उनके परिवार का पूरा सपोर्ट रहा है, जिसके लिए वे आज इस मुकाम पर पहुंचने में कामयाब हुई है। shakti mohan के करियर की बात करें तो वे डांस इंडिया डांस में आने से पहले एक IAS officer बनना चाहती थी, लेकिन उनका बचपन से डांस में भी बहुत रुचि था, इसलिए उन्होंने साल 2009 में Terence Lewis dance foundation scholarship trust से डिप्लोमा इन डांस किया। अपनी डांस की डिग्री हासिल कर लेने के बाद शक्ति ने डांस इंडिया डांस सीजन 2 में पार्टिसिपेट लिया और विनर भी बनी। इस जीत से शक्ति को प्राइज के तौर पर 50 लाख रुपए के साथ ही साथ एक वैगनार कार भी मिली और ये shakti mohan के जीवन की सबसे बड़ी अचीवमेंट थी, जो कि उन्हें बहुत आगे ले गई। और 2010 में शक्ति ने एज अ कंटेस्टेंट नचले हुए विद सरोज खान शो में पार्टिसिपेट लिया। फिर उन दिनों कलर्स चैनल पर एक रियलिटी शो झलक दिखला जा में भी पार्टिसिपेट लिया और टॉप 3 में अपनी जगह बनाने में कामयाब हुई। और 2015 में shakti mohan ने dance plus को जज किया, जिससे शक्ति को एक अलग पहचान मिली और फिर उसके बाद इन्होंने पीछे मुड़कर कभी नहीं देखा। और shakti mohan ने राम मिलाए जोड़ी, पुनर्विवाह, मैं लक्ष्मी तेरे आंगन की, एक हजारों में मेरी बहना है, dancing superstar, dance India dance super moms, boogie woogie, comedy night with Kapil, thank you, dance Singapore dance, dance plus, dance plus 2, dance plus 3, dance plus 4 और dance plus 6 जैसे कुछ खास रियलिटी शो में काम किया। शक्ति ने खुद को डांस में साबित करने के बाद अपना लक फिल्मों में आजमाने लगी और 2010 में रिलीज फिल्म 30 मार खां में वह पहली बार बॉलीवुड के बड़े पर्दे पर नजर आई, जिसमें वह 30 मार खां फिल्म के एक्टर अक्षय कुमार और कैटरीना कैफ के साथ फिल्म के टाइटल सॉन्ग में दिखाई दी। इसके अलावा शक्ति ने राउडी राठौड़, कांची, नवाबजादे जैसे कुछ फिल्मों में गाने में डांस किया है। शक्ति ने बॉलीवुड में एक डांसर के अलावा एक कोरियोग्राफर के तौर पर भी काम किया है। शक्ति ने 2013 में रिलीज हुई फिल्म धूम 3 में असिस्टेंट कोरियोग्राफर के तौर पर काम किया, जिसके लिए शक्ति को बड़ी पहचान मिली और बहुत से गानों में असिस्टेंट कोरियोग्राफर के तौर पर काम करने के बाद वे 2018 में फिल्म पद्मावत में एक सॉन्ग में कोरियोग्राफी की और इस गाने को बहुत पसंद भी किया गया। दोस्तों, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना shakti mohan आपको कैसी लगती हैं। अब बात करते हैं shakti mohan के House के बारे में। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं shakti mohan का खुद का एक अपार्टमेंट है मुंबई महाराष्ट्र में, जहां पे वो अपनी फैमिली के साथ रहती हैं। चलिए मिलवाते हैं आपको shakti mohan की फैमिली से। तो इनके पिता का नाम है ब्रिज मोहन शर्मा और इनके माँ का नाम है कुसुम मोहन और इनकी 3 बहनें भी हैं जिनका नाम है नीति मोहन, मुक्ति मोहन और कृति मोहन। बात करें इनके Boyfriend के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दूं shakti mohan अभी करंटली सिंगल हैं। इस बारे में इन्होंने रिवील नहीं किया है। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि raghav juyal इनके Boyfriend है, लेकिन shakti mohan ने अपने खुद एक इंटरव्यू में बताया कि raghav juyal उनके छोटे भाई की तरह है।
For Raghav, he is my little brother. Nobody likes to believe it. Everybody thinks that we are up to something.
अब बात करते हैं shakti mohan के इनकम के बारे में। तो दोस्तों, shakti mohan एक एपिसोड में काम करने के लिए लेती है 2.5 से 3 लाख रुपए और ज़्यादातर इनकी इनकम ब्रांड एंडोर्समेंट से होती है और ये एक सॉन्ग को कोरियोग्राफ करने के लिए लेती हैं कम से कम 10 लाख रुपए। वहीं बात करें शक्ति के कार कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों इनके पास कार है जीप रैंगलर जिसकी कीमत है 58 लाख रुपए और दूसरी कार इनके पास है BMW 7 series और इस कार की कीमत है 1 करोड़ 40 लाख रुपए। और तीसरी कार इनके पास है मर्सिडीज बेंज AMG GLA 35 जिसकी कीमत है 60 लाख रुपए। वहीं बात करें shakti mohan के Net Worth के बारे में तो दोस्तों इनका Net Worth है लगभग 35 करोड़ रुपए। तो ये थी shakti mohan की लाइफस्टाइल वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और नेक्स्ट वीडियो की सेलिब्रिटी के बारे में चाहते हैं ये भी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो कर देना LIKE. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना।